एलो फ्रेंट्स मैं आपकी दोस्त नायरा आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल हैस्डिस वर्थ पर दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि कई बार हमारी स्किन काफी ज्यादा बेकार दिखाए देने लगती है चलिए आज आपको बताती हूँ एक ऐसी चीज के बारे में जिसे आप वेरेशियंस के साथ इस्तमाल कर सकते हैं और चैरे को सुन्दर बना सकते हैं दोस्तों मैं बात कर रही हूँ नीबू के बारे में आज हम नीबू से बनानी सिखेंगे कुछ ऐसी चीजे जो आपके चैरे को सुन्दर बनाने में आपकी मदद करेंगी पहली चीज है एक स्क्रब नीबू और पिसे ही चीनी को मिला कर अपने चैरे पर स्क्रबिंग करने से सारी डिस्किन सर्स दूर हो जाती है चैरे क्लियर बनता है और नीबू होने की वज़े से आपके चैरे के सारे काले पन को भी दूर कर देता है दूसरी चीज आती है क्लेंजर और चैरे के काले पन को हटाने के लिए ओलिव ओल के साथ नीबू के रस को मिक्स करके चैरे पर मसाज करने से चेहरा अच्छी तरीके से cleanse हो जाता है और चेहरे का काला पन भी काफी हद तक दूर हो जाता है अगर आपके चेहरे पर बहुत ज्यादा tanning है बहुत ज्यादा pigmentation है तो रोजाना अपने चेहरे पर आप टमाटर के रस और नीबू के रस को मिला कर मसाज करिए ये काले पन को हलका करने में काफी अच्छा माना जाता है अपने चेहरे को गोरा बनाने के लिए आप नीबू से face pack भी बना सकते हैं एक चमबच चंदन के powder के अंदर एक चमबच दूर और एक नीबू का रस मिला कर अच्छी तरीके से mix करिए और इसे अपने चेहरे पर लगा कर 20 मेंट के लिए छोड़ दीजिए 20 मेंट के बाद जब आप इसे wash करेंगी तो आप देखेंगी कि आपका skin काफी ज्यादा tight हो चुका होगा काफी ज्यादा bright हो चुका होगा और आपके चेहरे से सारी गंदिगी दूर हो चुकी होगी अगर आप अपने चेहरे से काले पन को दूर करना चाहती है तो आप नीबू का इस्तेमाल कर सकती है तो दोस्तों ये है नीवू का इस्तमाल अपनी तुच्छा को चमकाने के लिए मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिव वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सबस्क्राइब कीजिए तब तक के लिए मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ